आजनी कडिमा अपने स्वातंत्र सेना नी चंपक रामन पिल्लै ने याद करी रहा शिये 26 में 1934 ना रोच तमनू अवसान थायू हतो पिल्लै भारत मां सामरजवादी ब्रेटिश सत्ता पर हुमलो करवा माटे विदेश मां भारतिय दलोने संगठीत करवा मां रास बिहरी बोस अने सुभाश शिंद्र बोस ना पूरो गामी हता पिल्लै ने जै हिंदनू स्लोगन आपा बदल श्रे आपामा आवे छे चंपक रामन पिल्लै नो जन्मा पंदर सप्टेंबर अढ़ार सो एकाणो ना रूच केरल ना कोची मा थायो हतो तमना विद्यार्थी कालदर्म्यान पिल्लै राष्टवाज शिखाउता पुस्तको अने सामाईको प्रते खुबज आकर्शी थाता तेओ आजादीनी चलवल मा अग्रणी निताओना भाशनों सांबलता लोक मान्य बाल खंगादर तीलक नों व्यक्तित्व अने केसरी मा तेमना लखाणों ये पिल्लै ने देश भक्त अने क्रांतिकारी बनावया जारे तीलक नी धर पकड करवा मा आवी अने तेमने देश निकालनी सजा अफ़ा मा आवी तेरे चंपक रामन ने खुबज आगयत लागयो हतो तेमने पोतानों आखुज जिवन आजादीनी लड़ाई मा समर्पित करवानी प्रतिगना लिथी चंपक रामन एक अंग्रेजना संपर्क मा आवया जे जर्मनी माटे जासुसी करी रहा हता बाद मा अजासुसी मदथी पिल्लाई भारत थी विदेश गया ते समय पिल्लाई मात्र सत्तर वश्ना हता चंपक रामन सौथी पहला कोलंबो अने तेहां थी स्विजलेंड गया पिल्लाई ये जुरिक मा तेमनु शिक्षन कारिय पूर्ण करियू अने एंजिनरिंग मा डॉक्टरेट नी पदवी मिलवी जरे प्रथम विश्वयुद शरू थयू तेहरे पिल्लाई ये जर्मन MSC नी मदथी 1904 मा इंटरनाशनल प्रो इंडिया कमेटी नी रचना करी तेनो मुख्य मतक चुरिक मा हतू अने चंपक रामने पोते तेना प्रमोख नी जवाबदारी संबाडी पिल्लाई ओक्टोबर 1904 मा बरलिन गया अने तेहां भार्तिये स्वतंत्रता समिती नी शरूआत करी लाला हर दयाल, तारकनाथ दास, बरकतुल्ला, चंद्रकान चक्रवर्ती, भुपेंद्रनाथ दत्थ, प्रभाकर, विरेंद्र चटोबाध्याय, विरेंद्र सरकार अने हेरंबालाल गुपता सहीत विदेश मा रहता अने क्रांतिकारी कारेगर मुतयार करवा पिल्लाई साथे जोड़ाई गया चंपक रामन पिल्लाई ये जर्मन लोकोनो विश्वास जितियो अने हिंद महासागर मा जर्मन नौका अभियाननो नेतरुत्व करियो प्रिटिश सरकारे चंपक रामन पिल्लाई ने पकड़नार व्यक्ति ने एक लाख पाउंडनो इना मापनी जायरात करी परिन्तु भारत माताना महान सपुत ने अंग्रेजो क्यारे पकड़ी शक्ति पिल्लाई ये प्रथम विश्वयुद्ध दर्म्यान भारतिय राष्टिय स्वायम सेवक कोपसनी स्थापना करी तेमने स्वायम सेवको माटे लशकरी पैरवेश औने शिस्थ पन सुच्वी चुल्लाई 1904 माँ पिल्लाई ये बरलिन थी भारतिय सेनीकोंने संदेशों मुकल्यों के बढ़वो करवानों औने मात्रु भुमिने आसात करवानों समय आवी कल्यों छे बाद मां 1909 मां जरे चंपक रामन पिल्लाई वियेना मां सुभाश्चंद्र बोजने मलेया तर तेमने योजना नेताजी सुभाश्चंद्र बोजने जड़ावी एउं मानवामा आवेश है कि सुभाष चंद्रबोजे तेज रस्तो पसंग करे हो जे चंपक रामन पिल्लाई ये तेमने बतावे होतो बिजा विश्वयुद दर्म्यान आजाद हिन फोजनी रचना साथे पिल्लाईनू स्वपन साकार थायो डिसेंबर 1915 मा अफगानिस्तान मा स्थापायली भारतनी वजगाणानी सरकार मा मंत्री तरीके चंपक रामन पिल्लाईने पन गवरो प्राप्त थायो राजा महेंद्र पताप सींग काबुल मा ते सरकार ना प्रमुखता परंदो प्रथम विश्वयुद मा जर्मनीनी हार्थी तमाम अशाव पर पानी फरी वड़ियो अने जर्मनी अने स्वाभीमानी भारतियोंनी क्रांती कारियो वच्चेना संबंधो तूटी गया तेयो नाजियोंना क्रोधनों शिकार बन्या तेमने स्लो पोईजन आपाम आवी होवानू मानवाम आवेशे पिल्लाई नुम्रुत्यू 26 में 1934 ना रोज थायू हतू तेमनी पतनी लक्ष्मिबाई ने घणी पीडा सहन करवी पड़ी हती करानके नाजियों ये तेमनू जीवन नरक बनावी दीदू हतू आम होवच्छता लक्ष्मिबाई पिल्लाई चंपक रामननी राक डाइरी अनि तेमना गोपनिये दस्तावेजोने साचवम सफल रहा हता पिल्लाई नहीं छल्ली इच्छा अनुसार लक्ष्मिबाई तमनी अस्तियो भारत लावया ज्या कन्या कुमारीमा संपून राष्कीय सन्मान साथे तेने समुधरमा व्योडवी देवामा आवया आ महान स्वात अंत्र सेनानी चंपक रामन पिल्लाईने शत शत नमन आजे अपने स्वात्तेंत्र सेनानी मौम्मद युसूप नक्षबंदी ने पन याद करी रहा शे। तेओ 26 में ओगणी सो 46 ना रोज शही थया हाता। मौम्मद युसूप न जन्मा जम्मू अने कश्मीर ना श्री नगर मां ओगणी सो 23 मां थायो हतो। मौम्मद युसूप प्रति बद्य राज नेता हाता। तेओ 266 मां जम्मू अने कश्मीर मां जवाबदार सरकार मांटेनी राज की चलवल मां सक्री पने सामेल हाता। जारे तेमले माराजाना अत्याचारी शासन सामे वीरोध करवा माटे आयोजीत सरगस्मा भागली दो। तो राज्य सैनिय द्वारा श्री नगर मां खानकाय मौल्ला मां गोडी बार मां तेओ मार्या गया। शहीद मौम्मद युसूप ने आपना नमन। शहीद मौम्मद युसूप ने आपना नमन।